cbse sample paper का एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखने में जितना ही ऐसे लग रहा है कॉम्प्लिकेटेड सब बहुत सिंपल है। तो देखो ये क्या कह रहा है, एक सर्कल है, इस सर्कल का सेंटर है आपका O, ठीक है। P पॉइंट से, P एक एक्सटर्नल पॉइंट है, उससे हमने इस सर्कल पर दो tangent ड्रॉ करी है, PA और PB। तो पहले आपको एक चीज़ याद होनी चाहिए, जब हम किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से tangent ड्रॉ करते हैं तो वो दोनों tangents क्या होते हैं, इक्वल, यानी कि PA इक्वल होता है PB के, ठीक है। और हमारी जो PA है वो 10 दी गई है, पैरामीटर निकालना है PCD triangle का, बहुत इजी है, देखो करते हैं। Since PA and PB, ठीक है, are the tangents drawn to a circle from external point P. P से ड्रॉ की गई है तो इम्प्लाइज क्या करेगा, PA इक्वल होगा PB के, यानी कि PA 10 है तो आपका जो PB है वो भी कितना होगा, 10 सेंटीमीटर, ठीक है। क्यों होगा, क्योंकि सिंस हमारा जो PA है वो कितना है, 10 सेंटीमीटर। ऐसे ही देखिए CA इक्वल होगा CE के और BD इक्वल होगा DE के, tangents drawn from the external point C और tangents drawn from the external point D, और वो क्या होती है, इक्वल। तो इम्प्लाइज क्या करेगा, CA इक्वल होगा, CA इक्वल होगा CE के। Same reason, tangents drawn to a circle from external point C, ठीक है, और वो क्या होती है, and they are equal. And यहाँ पे भी लिख दो, कंफ्यूजन ना हो, एंड दे आर इक्वल, तो ये भी क्या होंगी, and they are equal, equal होंगी, ठीक है। ऐसे ही इम्प्लाइज क्या करेगा आपका, बी, अ, डी बी इक्वल होगी डी ई के। सेम रीजन है, tangents drawn to a circle from an external point D and they are equal, ठीक है, सेम रीजन है। नाउ हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है perimeter of triangle PCD। Perimeter of triangle क्या होता है, sum of all side, sum of all side यानी कि PC plus CD plus PD, ठीक है। नाउ PC, अब आप C इस CD को क्या लिख सकते हो, CD को लिख सकते हो आप CE plus ED, क्या लिख सकते हो, CE plus ED plus PD। क्यों, क्योंकि आप CD को क्या लिख सकते हो, CE plus ED। Now PC प्लस ये सी ई किसके इक्वल है आपकी सी ए के, प्लस ई डी आपके किसके इक्वल है बी डी के, प्लस पी डी। अब देखो P C plus C A और B D plus P D, ठीक है, P C plus C A बनता है PA और P D plus B D बनता है PB, और ये दोनों ही क्या है टेन टेन, तो आपका पैरामीटर कितना आता है ट्वेंटी सेंटीमीटर। इतना छोटा सा क्वेश्चन था। वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.